तो देखिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आलू का चीप शेयर की थी और आज मैं साबुदाना का पापर बनाओंगी तो आज उसी के रेशिप चर कर रही हूं तो साबुदाना मैं पानी में भीगो दी हूं और इसमें डाने के लिए मसाले जीरा लहशन और गोल मिर्च उसका पेस्ट बना लूँगे और यह पतीले में पानी गर्म की हूं तो यह अच्छे से घर्म हो गई है तो इसमें मैं साबुदाना जो रखी तीवी गोने के लिए डाल देती हूं और यह जो मैं पेस्ट बनाई हूं मसाले का उसे भी इसे में डाल दूंगी और इसमें हम पापर का तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लगतार चलाते रहेंगे यह थोड़ा गाड़ा हो जाएगा तो इसका पेस्ट तियार हो जाएगा पापर का यह देखिए गाड़ा हो रहा है तो इसे लगतार हम चलाते रहेंगे तो देखिए इस तरीके का हमने बना और आप मैं छट पे आ गई हूं तो छट पे मैं दू बहुत अच्छा है छट पे डालूंगी और यह मैं प्लास्टिक बिचा ली हूं और उसके उपर मैं तेल लगा दे रही हूं ऐसे पापर चीपकेगा नहीं तो अच्छे से मैं फैला दे रही हूं तेल और चलिए पापर बनाते हैं तो चमज की हल्प से मैं इसे गोल गोल शेप दूंगी पापर का और अभी धूप इतना चाह होता है कि दो दिन मतलब बहुत है पापर सुप जाने के लिए काफी अच्छा धूफ होता है तो अगर आप मेरा पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो पिले जरूर देखेगा मैं आलू को चिपस अंकिती और यह साबु दाना का पापर है तो देखे मैं काफी शार बना ली हूँ तो इसे मैं बना ली हूँ और ये दिखेगा कितना आसानी से निकल जाएगा क्योंकि तेल लगा हुआ है ये अपने आप भी निकल जाएगा इसे चुराने की विज़वत नहीं है ये देखिए मैं साम को आई थी तो ये अपने आप ऐसे सूप कर निकल चुका था है तो ये अभी अच्छा से नेश्रुका है तो इसे एक दिन और सोखाऊंगी तो दो दिन शुकने के बार फिर मैं आपको दिखाती हूं कि हमारा पापर कैसा है ये देखिए तो यह काफी अच्छे से सूख चुका है जैसा पापर होना चाहिए बहुत अच्छे से सूख चुका है तो दो दिन बहुत थे सूखने के लिए तो चलिए अब मैं इसे च्छान के दिखाती हूँ कि हमारा पापड कैसा बना है तो तेले गर्म कर ली हूँ और ये देखिए पापड में सेक लेती हूँ इतना अच्छा ये फैल गया है तो ये ऐसे ही मैं बहुत सारा भी मतलब च्छान लेती हूँ तो इसे आप जरूर ट्राइब किसा ये चावल के साथ खीचरी के साथ या ऐसे भी नास्ता के रूप में आप इसे खा सकते हैं तो आप लोग इसे जरूर बनाईएगा और ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ काफी सॉफ्ट भी है और तो चलिए मैं इसे के साथ आप आज का ये रेसेपी काइंदी करती हूँ आप लोग को कैसा लगा जरूर बताईएगा झाल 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 झाल